जानवी के पापा की खुशी का ठिकाना नहीं जानवी की मा ने शुक्रिया कहा जानवी की कॉलोनी में जश्न मना जानवी के मिल जाने की खुशी है जानवी ने कहा थैंक यू 28 सितंबर को डिल्ली से गाइब हुई 3 साल की जानवी घर लोटाई है और जानवी के साथ ही लोटाई जानवी के माता पिता, जानवी के परिवार, जानवी के महले की रौनक लोग नाच रहें, गा रहें जानवी को मायापूरी के लाजवन्ती गार्डन से रीकवर किया गया गायब होने के आच दिन बाद घर तक कैसे पहुँची जानवी चलिए पूरी कहानी तफसील से जानते हैं जानवी जो की 28 सितंबर से दिली के इंडिया गेट से गायब हो गई थी वो बच्ची आज संडे को इसी जगह पे मिली है मैं आपको दिखाओं ये लाजवन्ती गार्डन का इलाका है यहाँ पे किसी घर के पास में बच्ची खड़े हुई थी मेरे मुबाइल नंबर मेरे पिता जी का ये है इसी सड़क से एक वेक्ति गुजर रहा था जो की ठीक पीछे की तरफ से यहाँ से उतर के सामने बस्टेंड है बस्टेंड से आया था उसने उस बच्ची को ठीक इस जगह पे देखा उसके बाद उस बच्ची का जो गले में जो बोर्ड था उसको पढ़ा उसको बढ़ने के बाद वो वेक्ति ठीक इसी जगह से इसी गली से होता हूँ बाहर जो बजार लगा हुँ था बजार की तरफ पहुँचा है उसके बाद PCR को कॉल किया है PCR कॉल होने के बाद दिल्ली पुलिस बहाँ पहुँची है और उसके बाद बच्ची को अपने कबजे में लिया है जानवी घर तो पहुँच गई लेकिन पुलीस अब तक इस नतीजे पर नहीं पहुँच पाई है कि जानवी को इंडिया गेट से कौन ले गया आठ दिन वो कहां थी और आठ दिन बाद उसे माया पुरी तक कौन छोड़ गया और किसने उसके बाल मुंडवाए जानवी के साथ साथ तीन और बच्चियां भी रिकवर की गई है दरसल रगुबीर नगर के राकेश आहुजा 28 सितंबर की रात इंडिया गेट घूमने गए थे साथ में पतनी, दो छोटे भाई, चाचा और बुआ के दो बच्चे भी थे यही से रात करीब साथे नौ बजे जानवी अचानक गायब हो गई सोशल मीडिया से लेकर इंडिया गेट तक जानवी को ढूनने की अपील की गई लेकिन आठ दिन बाद जानवी घर लोटाई सुमेच चौहान निउस एक्सप्रेस दिल्ली